अलो दोस्तों कैसे हो दोस्तों यहां पे और एक recruitment निकल के आ रहा है वेकेंसि आया है दोस्तो नालको के तरफ से नालको नेशनल अलुमिनियुम कंपनी है दोस्तों वहां से recruitment निकल के आ रहा है पूरा जानकारी दूँगा कैसे आपको अपलाई करना होगा और इसके लिए eligibility criteria क या क्या रखा गया है, वीडियो आच लएगा लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, चले दोस्तों मैं आप लोग को अफिसेल वेब साइट को लेके चलूंगा, वहां पर मैं आप लोग को सारे जानकारी दे दूंगा, दोस् जिसके पास ITI qualification है उनी लोगों ने इसको अप्लाई कर सकते हैं दोस्तो अगर आप fresher हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो अगर experience candidate हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो फ्रेशर के लिए थोड़ा कम भरती रखा गया है और experience candidate के लिए यहाँ पे बहुत जादा भरती रखा गया है चले दोस्तो आप लोगों को मैं सारे जानकारी दे दूँगा दोस्तो अगर आप ITI student हो अगर तयारी कर रहे हो competitive exam के लिए तो मैं आप लोगों के लिए बहुत सारा study material बना के रखाऊं लिंक description में दे रखाऊं क्लिक करके download कर सकते हो दोस्तो बहुत important mcq question का pdf file with previous year paper का pdf file format में दिया गया है चले दोस्तो यह है इसका advertisement यहाँ पे दोस्तो जो भरती रखा गया है post details देख सकते हो दोस्तो operator boil उसके बाद SUPT JOT यह जो post का क्या है पता नहीं है फिर भी post category नाम है दोस्तो उसके बाद operator boiler grade 3, grade 2, grade 1 और उसके लिए जो qualification चाहिए दोस्तो देख सकते हो the candidate most have passed out matriculation equivalent और ITI and passing two year boiler attendant certificate of the competency issued by the government दोस्तो इसके लिए आपके पास ITI होना चाहिए और two year का जो boil attendant certificate होता है ओ है तो आप इसको apply कर सकते हो उसके बाद और एक जो post रखा गया है boiler grade 3 और grade 2, grade 1 उसके लिए passed out ITI होना चाहिए उसके बाद अगर first class boiler attendant certificate है तो भी आप इसको apply कर सकते हो और इसमें experience कुछ-कुछ जगा में मंगा गया है जैसे कि यहाँ पे दोस्तो देख सकते हो इस post के लिए नील लिखा गया है मतलब pressure candidate आप इसको apply कर सकते हो और उसके नीचे जितना भी post है दो साल का experience, पांच साल का experience, आठ साल का experience यहाँ पे mandatory है साथी साथ अगर आप नीचे देख रहे हो तो यहाँ पे नील जहाँ पे लिखा हुआ है जैसे कि operator boiler grade 3 में यहाँ पे pressure वालो आप इसको apply कर सकते हो और यहाँ पे दोस्तो नीचे जो आ रहे हो boiler operator grade 2, grade 1 के लिए experience mandatory है इसको कैसे आपको apply करना होगा, edge limit दोस्तो लिख दिया गया है edge limit match कर रहा है तो ही आप इसको apply कर सकते हो और दोस्तो salary बहुत बढ़िया है, यहाँ पे दोस्तो देख सकते हो operator grade 3 जो है boiler के लिए यहाँ पे 29,500 से शुरू होगा और 70 तक मिलेगा, उसके बाद operator broiler grade 2 के लिए 31,500 उसके बाद grade 1 के लिए 34,000 टोटल मिलेगा उसके बाद आपकी जो allowances वगेरा वो सारे add हो जाएगा selection process देख सकते हो दोस्तो यहाँ पे return test होगा उसके बाद यहाँ पे trade test या skill test आपको लिया जाएगा और application fee के बाद करें, यहाँ पे आप लोग के लिए 100 रुपीज application fee रहने वाला है आपको कैसे apply करना है, apply करने के लिए link मैंने description में दे रखा हूँ देख सकते हो nalcoindia.com आप click करिए उसके बाद आपकी एक website आजाएगा जहाँ पे आप इसको apply कर सकते हो और दोस्तों यहाँ पे अगर exam होगा तो odysa में ही होगा नalco जो है ओडिसा में ही उसका unity है और exam जो होगा हो सकता है वुबनेशोर और कलकाता नजदिक का center दे सकता है अगर आप ready हो exam देने के लिए जा सकते हो तो ही आप इसको apply करिए यहाँ पे दोस्तों देख सकते हो इसका जो address है अनुगुल odysa अनुगुल एक नालको का जो odysa का एक district है वहाँ से recruitment निकल के आया है और दोस्तों इसका जो online date है यह 1 जानवारी से सुरू करके 30 जानवारी 2021 तक चालू रहेगा और इसका जो payment last date रहने वाला है और received hard copy send करना पड़ेगा उसका जो last date है 6 February 2020 21 तक आप इसको apply कर सकते हो तो दोस्तों इसके regarding कोई भी doubt है तो comment करिए और अगर हमारे साथ chatting करना चाहते हो तो telegram में join हो जाए या instagram में join हो जाए हमारे link में description में दे रखाऊं क्लिक करके आप join हो सकते हो यह था दोस्तों छोटा सा information वीडियो आच्छा लगा तो like करिए मिलते हैं bye bye जैहिं